दोस्तों नमस्कार, Rpsc exams यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज का जो टॉपिक है प्रधानमंत्री व मंत्रिपरिषद। अब हमने जो इससे पूर्व टॉपिक पूर्ण किया है वो है राष्ट्रपति। तो राष्ट्रपति में जाबिद अली जी ने पूछा था कि जो डॉक्टर जाकिर हुसैन और फ़खरुद्दीन अली अहमद की मृत्यु के बाद कार्यवाहक क्या हुए थे, राष्ट्रपति हुए थे। तो उनको बता दूं कि आपने जो मनोनीत शब्द का प्रयोग किया वो नहीं होगा। अब बात कर लेते हैं कि डॉक्टर जाकिर हुसैन के बाद उपराष्ट्रपति थे वीवी गिरी, तो उन्होंने क्या किया था, कार्यवाहक राष्ट्रपति के रूप में कार्य किया था, लेकिन उन्होंने भी क्या किया था, त्यागपत्र दे दिया था। तब संविधान में उल्लेख है अगर राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति दोनों पद खाली हों तो सर्वोच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश इन पदों को सुशोभित करेगा। कार्यवाहक राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति के रूप में सर्वोच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश कार्य करेगा। तो उस वक्त सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश मोहम्मद हिदायतुल्लाह खां थे, तो उन्होंने राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति और सुप्रीम कोर्ट के जज के रूप में कार्य किया है। दूसरे थे फखरुद्दीन अली अहमद की मृत्यु हुई थी, उस वक्त जो बी डी जत्ती थे वो उपराष्ट्रपति थे, तो उन्होंने क्या किया था, फिर डॉक्टर वो फखरुद्दीन अली अहमद की मृत्यु के बाद कार्यवाहक राष्ट्रपति के रूप में कार्य किया था। तो आपको ध्यान रखना है, जाकिर हुसैन की मृत्यु के बाद वीवी गिरी ने त्यागपत्र दिया था, तो मोहम्मद हिदायतुल्लाह खां थे सर्वोच्च न्यायालय के जज, उन्होंने कार्य किया था राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति और सुप्रीम कोर्ट के जज के रूप में, और फखरुद्दीन के बाद बी डी जत्ती कार्यवाहक राष्ट्रपति बने। अब बात कर लेते हैं कि आपके जो रामनाथ कोविंद हैं वो पद के आधार पे कौन से राष्ट्रपति हैं। तो चौदहवें जो राष्ट्रपति हैं वो रामनाथ कोविंद हैं, लेकिन व्यक्ति के आधार पे तेरहवें हैं, क्योंकि डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद लगातार दो बार रहे थे तो व्यक्ति एक ही हुए, लेकिन पद के आधार पे उन्होंने दो बार पद को सुशोभित किया है। चलो तो शुरुआत करते हैं। जो भी दोस्त फर्स्ट बार चैनल पे विजिट कर रहे हैं तो आप अगर इससे पहले के वीडियो देखना चाहते हो तो प्लेलिस्ट में जाके सर्च कर सकते हो। चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें जिससे आगे के नोटिफिकेशन आपको समय पे मिलते रहें। शुरुआत करते हैं प्रधानमंत्री व मंत्रिपरिषद। प्रधानमंत्री व मंत्रिपरिषद भारतीय संविधान के अनुच्छेद चौहत्तर से लेकर अठहत्तर में वर्णित है, लेकिन हम कहेंगे कि छिहत्तर में महान्यायवादी की नियुक्ति की जाती है, तो महान्यायवादी के बारे में अनुच्छेद छिहत्तर बताता है। अब जो वास्तविक रूप से मंत्रिपरिषद से जुड़े अनुच्छेद हैं वो चौहत्तर को ध्यान में रखना है, पिचहत्तर ध्यान में रखना है और अठहत्तर ध्यान में रखना है। कौन से? चौहत्तर, पिचहत्तर और अठहत्तर। अनुच्छेद छिहत्तर है महान्यायवादी की नियुक्ति कौन करता है? राष्ट्रपति करता है। जो सर्वोच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश बनने के योग्य हो तो उनकी नियुक्ति कौन करता है? राष्ट्रपति। तो इसको हम बाद में पढ़ेंगे।
अब कर लेते हैं वर्णन अनुच्छेद चौहत्तर का। मंत्रिपरिषद के संबंध में जो प्रावधान है, मंत्रिपरिषद, प्रधानमंत्री और उनके मंत्री। अब मंत्रिपरिषद में आता कौन कौन है? एक तो कैबिनेट मंत्री होते हैं, एक राज्य मंत्री होते हैं, एक उप मंत्री होते हैं और कुछ संसदीय सचिव भी होते हैं। एक होता है आपका शब्द होता है एक मंत्रिपरिषद और एक होता है मंत्रिमंडल। इन शब्दों को समझिए। मंत्रिमंडल में कौन होता है? प्रधानमंत्री होता है और जो कैबिनेट मंत्री होते हैं वही होते हैं सिर्फ कैबिनेट मंत्री और प्रधानमंत्री, मंत्रिमंडल। लेकिन परिषद में, परिषद बड़ी होती है, ध्यान रखना। परिषद ऐसे आप माइंड में सेट कर सकते हो, परिषद में कैबिनेट मंत्री, राज्य मंत्री, उपमंत्री, और मंत्रिमंडल में सिर्फ प्रधानमंत्री और कैबिनेट मंत्री होते हैं। तो मंत्रिपरिषद के संबंध में जो प्रावधान है वो अनुच्छेद चौहत्तर में है। अब अनुच्छेद चौहत्तर को भी इन्होंने खंड में बांट रखा है। तो अनुच्छेद चौहत्तर फर्स्ट में क्या है कि राष्ट्रपति कार्यपालिका संबंधी जो शक्तियां हैं उनमें सहयोग करने के लिए क्या होगी, एक मंत्रिपरिषद होगी, जिसका अध्यक्ष कौन होता है? मंत्रिपरिषद का प्रधानमंत्री होता है। राष्ट्रपति की कार्यपालिका संबंधी सहायता करने के लिए मंत्रिपरिषद होगी। तो मंत्रिपरिषद के संबंध में प्रावधान, अब वहाँ अगर ऑप्शन में चौहत्तर फर्स्ट नहीं दिया हुआ तो वह आपको अनुच्छेद चौहत्तर में दर्शाना होगा। क्वेश्चन किस हिसाब से पूछा जाता है ये भी ध्यान रखना है कि अनुच्छेद चौहत्तर में आपको क्या करना है, दर्शाना है। फिर नेक्स्ट है अनुच्छेद पिचहत्तर। इसमें मंत्रियों के बारे में प्रावधान है कि मंत्रियों की नियुक्ति कैसे की जाती है और उनकी शपथ कैसे हो और उनका पद कितना हो, कार्यकाल क्या हो, त्याग पत्र किसे दे सकते हैं, हटाया कैसे जा सकता है, ये सब किस में है, अनुच्छेद पिचहत्तर में। मंत्रियों के बारे में या मंत्रिपरिषद के बारे में जो प्रावधान है वो किस में है, पिचहत्तर में। सर्वप्रथम पिचहत्तर क की बात कर लेते हैं। इसे खंडों में विभाजित किया गया। पिचहत्तर क में प्रधानमंत्री की नियुक्ति है। सर्वप्रथम ध्यान रखना, प्रधानमंत्री की नियुक्ति है, कौन करेगा, राष्ट्रपति। अब बहुमत दल का जो नेता होगा, जिस भी दल को बहुमत प्राप्त हुआ है उसमें जो नेता होगा, बहुमत दल का नेता, उसे राष्ट्रपति क्या करता है, प्रधानमंत्री नियुक्त करता है। प्रधानमंत्री की ध्यान रखना नियुक्ति होती है। आपको कोई पूछने मनोनीत होता है, निर्वाचित होता है, तो ये नहीं, प्रधानमंत्री की नियुक्ति होती है और नियुक्ति कौन करता है, राष्ट्रपति। नियुक्ति शब्द पे गौर करना। अन्य मंत्रियों की नियुक्ति भी कौन करता है, राष्ट्रपति करता है, लेकिन किसकी सलाह से, प्रधानमंत्री की सलाह से। जिन्हें प्रधानमंत्री चाहेगा उन्हें ही मंत्री नियुक्त करता है कौन, राष्ट्रपति। तो ये किसमें वर्णित है, पिचहत्तर फर्स्ट में।
नेक्स्ट है, लोकसभा में बहुमत दल के नेता को प्रधानमंत्री नियुक्त किया जाता है, यह हमने पढ़ लिया है। अब बात कर लेते हैं अनुच्छेद जो पिचहत्तर फर्स्ट है उसको भी दो खंडों में बांट दिया गया, क। अब इसमें क्या है, क में क्या है, इक्यानवा संविधान संशोधन हुआ था 2003 में, के तहत प्रधानमंत्री सहित केंद्र में अधिकतम जो मंत्री होंगे, आपको ये ध्यान रखना कि जो अधिकतम मंत्री, अब इसका वर्णन अगर आपको ये कह दे कि अनुच्छेद पिचहत्तर में, तो आपको अनुच्छेद अगर पिचहत्तर फर्स्ट क नहीं दे रखा तो पिचहत्तर होगा, अगर पिचहत्तर फर्स्ट भी नहीं दे रखा तब पिचहत्तर होगा, अगर पिचहत्तर फर्स्ट क नहीं दे रखा और पिचहत्तर फर्स्ट दे रखा है तो पिचहत्तर फर्स्ट करना है पहले। इक्यानवा संविधान संशोधन 2003 के तहत प्रधानमंत्री सहित केंद्र में अधिकतम मंत्री कितने हो सकते हैं, लोकसभा के जितने भी सदस्य हैं आपके उसके पंद्रह प्रतिशत तक हो सकते हैं। वैसे विधानसभा में किसी विधानसभा में कम है, अधिकतम है, ज़्यादा है, किसी में सत्तर है, किसी में पचास है, किसी में दो सौ है, किसी में तीन सौ है, तो इस आधार पे पंद्रह, जैसे हमारे यहाँ दो सौ हैं तो तीस सदस्य क्या हैं, मंत्री बन सकते हैं मुख्यमंत्री सहित। उसी प्रकार लोकसभा में है जितने सदस्य हैं उनका पंद्रह, कोई भी सदन हो, विधानसभा हो या संसद लोकसभा हो, तो उनमें क्या होता है, पंद्रह प्रतिशत सदस्य मंत्री बन सकते हैं। नेक्स्ट है पिचहत्तर फर्स्ट है, इक्यानवा संविधान संशोधन 2003 में हुआ था, उसके तहत दल बदल। अब ये दल बदल क्या होता है, जैसे एक किसी दल में, जैसे बीजेपी से कोई व्यक्ति कांग्रेस में जाता है और बीजेपी से वह एमपी या एमएलए चुना गया है, तो इसको क्या कहा है, दल बदल का है। इससे क्या है, सरकारों में एक तो जो स्थिरता है वो नहीं होती। तो उस वक्त दल बदल जो दसवीं अनुसूची थी, बानवे संविधान संशोधन उन्नीस सौ पिचासी में जोड़ी गई थी। उस वक्त जो प्रधानमंत्री थे वो कौन थे, राजीव गांधी थे। तो राजीव गांधी ने क्या किया था कि दल बदल, जो एक स्वच्छ लोकतंत्र की स्थापना के लिए दल बदल शब्द को अनुसूची के रूप में प्रावधान किया था। और इसमें कहा गया था कि दल बदल एक, अगर कोई व्यक्ति एक दल से दूसरे दल में जाता है तो उसकी योग्यता उस पद पे जो अगर मंत्री है या एमपी है या एमएलए है, जो भी है, उसकी पद की जो योग्यता और अयोग्यता के संबंध में निर्णय उस सदन का, चाहे वो विधानसभा हो या लोकसभा, उस सदन का जो अध्यक्ष होता है वही करता है, योग्यता और अयोग्यता। लेकिन किसी दुर्भावना से वह कार्य नहीं होना चाहिए। अगर दुर्भावना से हुआ है, पहले तो इसमें प्रावधान था उन्नीस सौ तिरानवे तक कि इसे न्यायालय में चुनौती नहीं दी जा सकती, लेकिन उन्नीस सौ तिरानवे के बाद सर्वोच्च न्यायालय ने निर्णय दिया कि अगर अध्यक्ष ने दुर्भावना से किसी सदस्य के प्रति अयोग्यता या योग्यता निर्धारित की है तो उसे न्यायिक समीक्षा के तहत चुनौती दी जा सकती है। तो ध्यान रखना कि दल बदल से संबंधित अनुसूची दसवीं है, बानवे संविधान संशोधन उन्नीस सौ पिचासी के तहत जोड़ी गई थी। और दल बदल से संबंधित जो निर्णय है योग्यता और अयोग्यता का, वो कौन लेता है? उस सदन का अध्यक्ष लेता है। ये बातें ध्यान रखनी है। बात कर लेते हैं अनुच्छेद जो पिचहत्तर फर्स्ट में हमने क और ख में पढ़ लिया, इक्यानवा संविधान संशोधन 2003। अब बात कर लेते हैं पिचहत्तर दो, मंत्रियों का कार्यकाल। सामान्यतः आपको पता है कि सभी प्रधानमंत्री और मंत्रियों का कार्यकाल पाँच वर्ष होता है। मंत्रिपरिषद का कार्यकाल लोकसभा पर निर्भर करता है। लोकसभा पर कैसे? अगर किसी लोकसभा के प्रति अविश्वास प्रस्ताव आ जाए तो वह पहले भी मंत्रिपरिषद क्या होती है, भंग होती है। लोकसभा भंग हो जाती है तो मंत्रिपरिषद स्वतः ही खत्म हो जाती है। सभी मंत्री राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत पद पर बने रह सकते हैं। एक मंत्री को पद मुक्त करने का राष्ट्रपति के पास क्या है, अधिकार है, वह निर्णय लेने के लिए स्वतंत्र है। तो पद मुक्त करने के लिए राष्ट्रपति के पास हथियार है, तो वो प्रसाद पर्यंत किसके हुए, राष्ट्रपति के। अब आपको ये यहाँ इम्पोर्टेंट हो जाता है कि जो भी मंत्री हैं वो किसके प्रसाद पर्यंत कार्य करते हैं, तो राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत क्या करते हैं, कार्य करते हैं। त्यागपत्र किसको दे सकते हैं मंत्री, और जो प्रधानमंत्री हैं, मंत्री हैं, वो त्यागपत्र किसको देते हैं, वो देते हैं राष्ट्रपति को। पद से हटाना, किसी मंत्री को पद से कैसे हटाया जा सकता है? विपक्ष के द्वारा अगर लोकसभा में अविश्वास प्रस्ताव के माध्यम से 50 सदस्यों की सहमति आवश्यक होती है। किसी भी अगर अविश्वास प्रस्ताव पारित हो जाता है, पारित करने के लिए अगर पहले तो अविश्वास प्रस्ताव लाया जाता है, उसमें कितने सदस्यों की सहमति की आवश्यकता होती है, 50 सदस्यों की। अगर अविश्वास प्रस्ताव पारित हो जाता है तो लोकसभा भंग हो जाती है और अपना आप स्वतः ही मंत्रिपरिषद भी क्या होती है, भंग हो जाती है। यदि एक मंत्री के खिलाफ भी अगर अविश्वास प्रस्ताव पारित हो जाता है तो समूचे मंत्रिपरिषद को क्या होता है, त्यागपत्र देना होता है। एक मंत्री के खिलाफ भी अगर अविश्वास प्रस्ताव पारित हो जाता है तो समूचे मंत्रिपरिषद को क्या होता है, त्यागपत्र देना होता है। तो ध्यान रखना कि अविश्वास प्रस्ताव अगर एक मंत्री के खिलाफ आया तो समूचे जो बहुमत दल है उसके खिलाफ ही आ गया। तो ये चीज़ें हैं कि एक मंत्री के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव का कोई कारण नहीं बनता, वो समूचे के प्रति आता है तो समूचे मंत्रिपरिषद अपने आप में या तो त्यागपत्र दे देगी या भंग हो जाएगी।
नेक्स्ट है अनुच्छेद पिचहत्तर तीन, प्रधानमंत्री सहित सभी मंत्री व्यक्तिगत रूप से राष्ट्रपति के प्रति क्या होते हैं? उत्तरदायित्व होते हैं। जो मंत्री होते हैं और प्रधानमंत्री होते हैं व्यक्तिगत रूप से किसके प्रति उत्तरदायी होते हैं? राष्ट्रपति के तौर, राष्ट्रपति के प्रति, सॉरी। अब जो व्यक्तिगत है, राष्ट्रपति क्या है? एक व्यक्ति है, राष्ट्रपति एक व्यक्ति है। लोकसभा क्या है? एक समूह है व्यक्तियों का। तो आपको ध्यान रखना है सामूहिक रूप से किसके प्रति, लोकसभा क्या है? एक समूह है व्यक्तियों का, तो सामूहिक रूप से लोकसभा के प्रति। राष्ट्रपति क्या है? एक व्यक्ति है, तो व्यक्तिगत रूप से क्या है? राष्ट्रपति के प्रति। कौन? मंत्रिपरिषद। बात कर लेते हैं अनुच्छेद पिचहत्तर चार में शपथ का प्रावधान है। अब राष्ट्रपति द्वारा प्रधानमंत्री व मंत्रियों को क्या दिलाई जाती है? शपथ दिलाई जाती है। लेकिन ध्यान रखना, जो भी मंत्रिपरिषद के सदस्य अर्थात मंत्री के रूप में शपथ लेते हैं तो वह दो प्रकार की शपथ लेते हैं। किस प्रकार की? दो प्रकार की, एक तो पद की शपथ, एक गोपनीयता की शपथ। पद की शपथ में वो क्या करते हैं? संविधान के प्रति सच्ची श्रद्धा और निष्ठा की शपथ लेते हैं। और गोपनीयता की शपथ इसलिए लेते हैं क्योंकि मंत्री बनने के बाद उनका यह दायित्व तो होगा कि वो शपथ लेते हैं कि हमारे समक्ष जो भी विषय लाए जाएंगे हम उस पर गोपनीय रूप से कार्य करेंगे, किसी बगैर दुर्भावना के। तो मंत्री दो प्रकार की शपथ लेते हैं, पद की और गोपनीयता की। एमपी एमएलए सिर्फ पद की शपथ लेते हैं, संविधान के प्रति सच्ची श्रद्धा और निष्ठा की। तो आपको ध्यान रखना है, मंत्री दो प्रकार की शपथ लेते हैं और उनको शपथ कौन दिलाता है? राष्ट्रपति। अब बात कर लेते हैं अनुच्छेद पिचहत्तर पाँच में, कोई भी व्यक्ति, आप भी बन सकते हो, कोई भी व्यक्ति मंत्री पद धारण कर सकता है। मंत्री पद क्या है? यहाँ तक प्रधानमंत्री और राष्ट्र, वो प्रधानमंत्री मुख्यमंत्री कोई भी बन सकता है, लेकिन छः माह के भीतर उसे संसद के किसी भी सदन का सदस्य होना आवश्यक है। अगर कोई प्रधानमंत्री बनता है तो उसको या तो लोकसभा का सदस्य बनना होगा छः माह के भीतर या राज्यसभा का। जैसे मनमोहन सिंह दस साल प्रधानमंत्री रहे तो वो है कभी भी लोकसभा के सदस्य निर्वाचित नहीं हो पाए, उनकी हार हुई थी, तो वो दोनों बारी क्या हुए थे? राज्यसभा के सदस्य रहे थे। तो एक सदन का सदस्य होना चाहिए। इसी प्रकार विधानसभा पे लागू होता है, कोई भी व्यक्ति अगर मुख्यमंत्री बनता है तो वह किसी भी सदन का सदस्य हो सकता है। जैसे फिलहाल आपके महाराष्ट्र में है कौन?
उद्धव ठाकरे, तो वो किसी भी सदन के सदस्य नहीं है। अभी उन्होंने फ़िलहाल तीन चार रोज़ पहले महाराष्ट्र जो आपकी होती है मन, जो एमएनसी होती है, उसमें सदस्यता के लिए प्रस्ताव दिया है कि भाई उसमें हमें क्या किया जाए, सदस्य नियुक्त किया जाए राज्यपाल को। राज्यपाल की सीट लेना चाह रहे थे वो, तो उसको छः महीने के भीतर भीतर क्या होता है, किसी भी सदन का सदस्य होना आवश्यक है पिचहत्तर पाँच में। नेक्स्ट है अनुच्छेद अठहत्तर, ये इंपॉर्टेंट है भाई, अनुच्छेद अठहत्तर वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। प्रधानमंत्री, राष्ट्रपति और मंत्रिपरिषद, राष्ट्रपति और मंत्रिपरिषद के बीच में कौन होता है, प्रधानमंत्री होता है, कि मध्य कड़ी का कार्य करता है। इसी अनुच्छेद में पीएम के कर्तव्यों का उल्लेख है, कर्तव्यों तथा दायित्वों का उल्लेख किसमें है, अनुच्छेद अठहत्तर में है, इसलिए ये इम्पोर्टेंट हो जाता है। अनुच्छेद अठहत्तर में प्रधानमंत्री के कर्तव्यों का उल्लेख है, याद रखना इम्पोर्टेंट है, हर एक या दो एग्जाम के बाद पूछा जाता है। अब बात कर लेते हैं कुछ प्रधानमंत्री से संबंधित क्या क्या बातें हैं। प्रधानमंत्री मंत्रिपरिषद का अध्यक्ष होता है, मंत्रिपरिषद की बैठक बुलाता है तथा उसकी अध्यक्षता कौन करता है, प्रधानमंत्री। मंत्रियों में विभागों का बंटवारा कौन करता है, प्रधानमंत्री। लेकिन मंत्रियों की नियुक्ति कौन करता है, राष्ट्रपति करता है। किसकी सलाह से, प्रधानमंत्री की सलाह से। और मंत्रियों का जो बंटवारा है वो कौन करता है, मंत्रियों का नहीं सॉरी, मंत्रियों में विभागों का बंटवारा कौन करता है, प्रधानमंत्री। अब आप दो शब्दों में डिफरेंस समझना, पॉलिटी ज़्यादातर शब्दों पर टिकी है। मंत्रिपरिषद किसे कहते हैं, मंत्रिपरिषद प्रधानमंत्री, कैबिनेट मंत्री, राज्य मंत्री, उप मंत्री और संसदीय जो सचिव हैं उनसे बनकर मंत्रिपरिषद बनती है। जो मंत्रिमंडल शब्द का प्रयोग होता है वो प्रधानमंत्री प्लस कैबिनेट मंत्री दो ही, राज्य मंत्री शामिल नहीं होंगे मंत्रिमंडल में और मंत्रिपरिषद में ये विभेद है, आपको ये दोनों देखने हैं। अब जो आपका आपातकाल लगाया जाता था वो मंत्रिमंडल की सिफारिश पर लगा था। मंत्रिमंडल के केंद्रीय जो मंत्री हैं उनकी केंद्रीय मंत्रिमंडल की सिफारिश पर। तो मंत्रिमंडल में कौन थे, कैबिनेट मंत्री। राज्य आपातकाल कैबिनेट मंत्री, उस राज्य में जो भी व्यक्ति कैबिनेट मंत्री दर्जा प्राप्त है उसके लिखित परामर्श पर। तो ये शब्द हैं इसलिए इम्पोर्टेंट हो जाते हैं, तो आपको शब्दों पे भी गौर करना है। अगर आपको ये पढ़ाया हुआ समझ में आया हो तो लाइक करना, अपने दोस्तों से शेयर करना। कुछ लोग डेली पढ़ते हैं उनके लिए अच्छी बात है, एक दो रोज़ से देख रहा हूँ जो लोग डेली पढ़ते हैं वो भी नहीं आ रहे। और एक आप लोग डेली कमेंट ज़रूर किया करें भाई, कैसी भी अगर किसी भी प्रकार की दिक्कत हो, जैसे जाबिद अली जी ने पूछा, अच्छी बात है, बहुत अच्छी बात है, वो रेगुलर पढ़ते भी हैं।
तो अब आपके पास समय का सदुपयोग करने के लिए बहुत समय मिल रहा है, तो आप कर सकते हो। सिलेबस है वो हम जल्दी से जल्दी पूरा करेंगे। उम्मीद करता हूँ कि अप्रैल और पंद्रह मई तक ही आपका सिलेबस या पंद्रह मई के आसपास ख़त्म हो जाए। तो आज बस इतना ही, धन्यवाद।